क्या बॉलीवुड का एक ही नारा है कि नमो अगेन? ऐसा हम इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि Anil Kapoor ने बीते कल प्रधानमंत्री Narendra Modi से मुलाकात की है। इसी के साथ साथ उन्होंने ट्वीट पर उसकी पिक्चर शेयर करते हुए कैप्शन में Narendra Modi की काफी तारीफ भी की है। उन्होंने उनके काम को बहुत सराहा है। इसी के साथ उन्होंने ट्वीट में लिखा, मैं उनसे मिलकर काफी सम्मानित महसूस कर रहा हूँ। उनकी दृष्टि, प्रतिभाएं काफी कमाल की है। मैं उनसे मिलकर काफी सम्मानित महसूस कर रहा हूँ। इसी से पहले ही बी टाउन के काफी बड़े-बड़े दिग्गज फिल्म स्टार, अभिनेता, अभिनेत्रियों ने पहले भी मुलाकात की थी। इससे पहले भी बॉलीवुड जगत के दिग्गजों ने प्रधानमंत्री Narendra Modi से मुलाकात की थी और उनकी सेल्फी भी काफी वायरल हुई थी। इसमें अभिनेताओं के नाम हैं आयुष्मान खुराना, विकी कौशल, alia bhatt, ranbir kapoor, rajkumar rao, karan johar, ekta kapoor समेत कई बड़े-बड़े दिग्गजों ने उनसे मुलाकात की और इसी के साथ-साथ उनकी सेल्फी काफी वायरल भी हुई। उन्होंने सेल्फी को बार-बार पोस्ट करने से ये दर्शाया है कि वो फिर से Narendra Modi या नमो अगेन चाहते हैं। नसीरुद्दीन शाह ने पीएम मोदी पर निशाना साधते हुए कहा था कि भारत में रहने से उन्हें डर लगता है। इसी के बाद से ही बॉलीवुड के बड़े-बड़े दिग्गजों ने प्रधानमंत्री Narendra Modi के साथ सेल्फी डालना का कार्यक्रम शुरू कर दिया है, जिससे ये साफ दर्शाया जा रहा है कि वो Narendra Modi की सरकार एक बार फिर से चाहते हैं। इसी के साथ साथ प्रधानमंत्री के 4 साल के कार्यों और दृष्टि को देखकर वो देश और सिनेमा जगत के लिए जो उन्होंने विकास का काम किया उससे काफी खुश नजर आ रहे हैं। वहीं बड़े-बड़े दिग्गज अभिनेता अभिनेत्री सिनेमा जगत के प्रधानमंत्री Narendra Modi से मुलाकात करें और उन्हें और उन्हें लोकसभा चुनाव 2019 के लिए काफी शुभकामनाएं दे रहे हैं। और दूसरी तरफ Rahul Gandhi से कोई मुलाकात करता हुआ नहीं दिख रहा है। क्या फिर एक बार सिनेमा जगत का यही नारा है कि मोदी सरकार अगेन, क्या फिर दोबारा नमो अगेन होगा? बने रहे इंडियन टीवी के साथ, मैं फिर लौटूंगी देश और दुनिया की बड़ी खबरों के साथ।